समाजवादी पार्टी के संरक्षक Mulayam Singh Yadav का बयासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया। सोमवार को उन्होंने अंतिम सांस ली। Mulayam Singh Yadav स्वास्थ्य कारणों के चलते बीते कई दिनों से गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में इलाज करवा रहे थे। उन्हें यूरिन संक्रमण, ब्लड प्रेशर की समस्या और सांस लेने में तकलीफ थी, जिसकी वजह से Mulayam Singh Yadav को दो अक्टूबर को अस्पताल में भर्ती कराया गया था। सपा चीफ मुलायम सिंह अपने पीछे अपने परिवार के लिए एक बड़ी राजनीतिक विरासत छोड़ गए हैं। यही नहीं, इसके साथ ही वे करोड़ों की संपत्ति और बेटे से लिया एक कर्ज भी छोड़ गए हैं। ऐसे में जानते हैं डिटेल में कि मुलायम सिंह आखिर अपने पीछे कितनी संपत्ति छोड़कर चले गए हैं। Mulayam Singh Yadav ने वर्ष दो हज़ार उन्नीस में लोकसभा चुनाव के दौरान दिए गए हल्फनामे में अपनी संपत्ति के बारे में दोस्तों जानकारी दी। इस हल्फनामे के मुताबिक Mulayam Singh Yadav अपने पीछे करोड़ों की संपत्ति छोड़ गए हैं। उनकी संपत्ति की बात करें तो उनकी कुल नेटवर्थ सोलह करोड़ बावन लाख चवालीस हजार तीन सौ रुपए थी। अपनी इस अचल संपत्ति का खुलासा करने के साथ ही उन्होंने जो जानकारी मुहैया कराई थी उसके मुताबिक मुलायम सिंह और उनकी पत्नी साधना यादव की सालाना कमाई बत्तीस दशमलव जीरो लाख रुपए थी। बीते लोकसभा चुनाव के दौरान दाखिल किए गए हल्फनामे के मुताबिक Mulayam Singh Yadav के पास खुद की कोई कार मौजूद नहीं थी। करोड़ों की संपत्ति मौजूद होने के बाद भी उनके ऊपर दो करोड़ तेरह लाख अस्सी हजार रुपए का कर्ज था। खास बात यह है कि Mulayam Singh Yadav ने यह कर्ज अपने बेटे और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री AkhileshYadav से लिया था। हालांकि सपा चीफ ने यह कर्ज क्यों लिया, इसका कारण स्पष्ट नहीं हुआ था। ऐसे में दोस्तों आपको यह जानकारी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।